नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। आज हम कहानी देखने वाले हैं दोस्तों, वो एक सच्ची कहानी है। ये जिस लड़की की कहानी है उसका नाम है मेडेलिन। मेडेलिन हमसे ये कहती है कि एक बार वो जब कार से जा रही थी तब एक बड़े ट्रक ने दोस्तों उसकी कार को ज़ोर से टक्कर मारी और वो ये कहते हैं कि पल भर में ये सारी चीज़ें हो गई और उसके बाद उसको मतलब पता ही नहीं चला कि उसके साथ आखिर क्या हुआ। और जब उसको होश आया दोस्तों तब वो ये कहती है कि पूरा सामने का उसका जो माहौल था वो पूरी तरीके से बदल गया था, वो एक अलग ही दुनिया थी। और उस दुनिया में वो ये कहती है कि जैसे मेरे सामने एक सुंदर सा झरना मतलब उसने देखा और वो इतना सुंदर लग रहा था कि मतलब वो ये कहते हैं कि वैसे झरने की तुलना हम पृथ्वी के किसी भी मतलब वाटरफॉल से नहीं कर सकते। और उसके बाद मेडेलिन ये कहते हैं कि उसके साइड में उसने बहुत सारे मतलब आत्माओं को देखा। वो जो आत्माएँ थी दोस्तों, कहीं ना कहीं मेडेलिन ये कहती है कि पृथ्वी पर या फिर आपने ऐसे भी लोगों को देखा होगा कि जिनके दिल में कुछ भी मतलब हमारे लिए स्वार्थ नहीं होता, जो दिल से मतलब हमारा कुछ काम करेंगे, हमारा अच्छा चाहेंगे, वो हमसे कुछ भी नहीं चाहेंगे। मतलब वो ये कहती है कि ऐसे बहुत कम लोग मिलते हैं, लेकिन वहाँ पर जितनी भी आत्माएँ थी वो सारे ही मतलब उसी तरीके से मेरा कुछ अच्छा चाहने की कोशिश कर रही थी। और उन सारी आत्माओं को डायरेक्टली मेडेलिन ने नहीं पहचाना, लेकिन उसमें कि एक ही आत्मा को वो पहचान सकी। वो ये कहते हैं कि वो उसकी बचपन की जो स्कूल थी वहाँ की वो टीचर थी और वो उससे बहुत प्यार से मतलब उस वक्त बात करती थी। आज वो जो टीचर थी आज इस दुनिया में नहीं थी फ़िलहाल, बाद में वो बूढ़ी होकर इस दुनिया से चली गई थी, लेकिन आज बहुत सालों के बाद उसने वहाँ पर उनको देखा और उसको बहुत खुशी मिली अपने टीचर को देखकर। और उसकी जो टीचर थी दोस्तों वो भी उससे बहुत प्यार से बात कर रही थी। और उस टीचर ने बाद में मेडेलिन को ये कहा दोस्तों कि तुम अपने जीवन में बहुत ही अच्छे से मतलब बेटा आगे बढ़ रही हो, तुम इसी तरीके से आगे बढ़ना, हमारा जो आशीर्वाद है तुम्हारे लिए वो हमेशा तुम्हारे साथ है, सच्चा जो प्यार है वो कभी भी नहीं मरता। मेडेलिन ये कहती है दोस्तों कि अपने जीवन में उसने मतलब बहुत सारे मतलब दुख को देखा था, जैसे वो जिससे मतलब अपने हस्बैंड से बहुत प्यार करती थी, लेकिन बाद में क्या हुआ दोस्तों, उसका जो हस्बैंड था उसने किसी और से मतलब बाद में उसका आ, मतलब प्यार हुआ और बाद में उसने इसको डिवोर्स दे दिया। मतलब मेडेलिन ये कहते हैं कि जैसे हम किसी को सच्चा प्यार करते हैं और हमें मतलब लगता है कि वो हमारा इंसान है, लेकिन वही उसको छोड़कर चला गया। और बाद में मेडेलिन ने अपने आप को मतलब वो ये कहते हैं कि उसने बहुत मुश्किल से अपने आप को संभाला, उस दुख से वो बाहर निकली और जितना हो सके आज वो लोगों के साथ अच्छा ही व्यवहार करके आगे बढ़ रही है। तो इसलिए शायद उस पवित्र आत्मा ने उसको ये कहा कि तुम अपने जीवन में दुख को, को भोग कर भी बहुत अच्छे से आगे बढ़ रही हो, इसलिए तुम चिंता मत करना, तुम्हारा जो जीवन कर्तव्य है इसी तरीके से तुम अच्छे से पूरा कर सकती हो। और मेडेलिन ये कहती है कि उसके टीचर ने बाद में उसको ये कहा कि ऐसा नहीं है कि ये जो दिल हैं वो ऐसे ही हमेशा रहने वाले हैं, ये ज़रूर मतलब तुम्हारे ज़रूर बदल जाएंगे, बस इसी तरीके से तुम जीवन में आगे बढ़ना और ऐसा मतलब छोटी मोटी चीज़ों से कभी भी मत घबराना, हमारा जो मतलब प्यार है वो कभी भी तुम्हें बहुत बड़ी परेशानी में नहीं डालेगा। और उसकी उसकी बातों में कहीं ना कहीं एक विश्वास था, एक अच्छा मतलब एक भरोसा था दोस्तों। और बाद में उस पवित्र आत्मा ने, उस मतलब टीचर की आत्मा ने उसको ये कहा कि तुम फिर से मतलब पृथ्वी पर चले जाना, इतना ही समय यहाँ पर हमें मिला था। और मेडेलिन ये कहते हैं कि बाद में वो फिर से पृथ्वी पर लौट आई।
और बाद में वो ये कहती है दोस्तों कि उसको मतलब वहाँ से उसका एक्सीडेंट जहाँ से हुआ था वहाँ से एक मतलब अस्पताल में उसको लेकर जाया गया और बाद में वो धीरे धीरे ठीक हो गई। बहुत ज़्यादा उसको लगा था लेकिन वो बाद में धीरे धीरे ठीक हो गई। और मेडेलिन आज ये कहती है कि ये जब घटना घटी थी उसके कुछ एक डेढ़ साल बाद दोस्तों उसके भी जीवन में कोई एक अच्छा इंसान आया और बाद में उन दोनों ने मतलब एक दूसरे से शादी की और वो आज बहुत ही अच्छे से ज़िंदगी जी रही है। तब उसको याद आया कि उसके टीचर की आत्मा ने उसको कहा था कि कहीं ना कहीं तुम्हारे जीवन में कुछ अच्छा मतलब पल ज़रूर आएगा। और उसके बाद मेडेलिन ये कहती है कि आज वो बहुत ही अच्छे से अपने जीवन में आगे बढ़ रही है और आज कहीं ना कहीं वो बहुत खुश है कि इस दुनिया से जाने के बाद भी हम जहाँ पर होंगे वहाँ पर हम मतलब सच्चे प्यार को देख पाएंगे। कहीं ना कहीं हमारे मतलब हमारा अच्छा चाहने वाली जो आत्माएं हैं वो हमेशा हमारे साथ वहाँ पर होंगी। तो इस तरीके से आज मेडेलिन अपनी ज़िंदगी जी रही है दोस्तों। आज की जो मेडेलिन की जो कहानी है कहीं ना कहीं हमें यही सिखाते हैं कि हमारे जीवन में हम कभी-कभी ऐसे ही दुखों का पल का सामना करना पड़ता है और ऐसे वक्त में हमें यही लगता है कि इसके बाद क्या अभी अच्छा होगा, जो भी अच्छा था वो तो चला गया। लेकिन आज मत चिंता करना, कभी-कभी ऐसी जो चीज़ें हैं वो ऐसा भी कुछ अच्छा आपके सामने ला सकते हैं जिससे कहीं ना कहीं हमारा जो जीवन जीने का मतलब एक बात है वो थोड़ी सी मतलब आसान हो जाए, हम अपने मतलब अच्छे से अपने आप को संभाल कर जीवन में आगे बढ़ सके। और ऐसा ही हमेशा मतलब कुछ अच्छा ही होगा और हम आगे बढ़ेंगे ऐसा समझो नहीं भी हुआ तो भी आप ज़रा भी चिंता मत करना, क्योंकि ऐसे को कभी-कभी जो आत्माएं होती है दोस्तों वो संघर्ष भरे जीवन का चयन करती है। इसके पीछे और भी बहुत सारे कारण हो सकते हैं, लेकिन जितना हो सके इन सारी चीज़ों का उनके आत्मा को उस वक्त मतलब वो सारी चीज़ें ज़रूरी होती है, इसलिए ये सारी बातें उनके साथ ज़्यादातर होती है। इसलिए जितना हो सके दोस्तों इन सारी चीज़ों का सामना करके हम अपने जीवन कर्तव्य को बहुत ही अच्छे से पूरा कर सकते हैं। इसलिए ज़रा भी आप चिंता मत करना, इस तरीके से जीवन कर्तव्य को आगे बढ़ा कर दोस्तों हम उस दुनिया में बहुत ही अच्छी जगह पर ज़रूर जा सकते हैं। हमने बहुत सारे ऐसे भी केसेस देखे जहाँ पर पृथ्वी पर उन लोगों की बहुत ही बुरी ज़िंदगी थी और वो ऐसा भी नहीं कि बाद में उनके जीवन में कुछ अच्छा हुआ, वो बुरी ज़िंदगी में इस दुनिया से चले गए, लेकिन उस दुनिया में जाने के बाद उन्होंने अपने आप को बहुत ही अच्छे दुनिया में पाया, क्योंकि वो एक कहीं ना कहीं सच्चे मतलब दिल के लोग थे या फिर उन्होंने अपने जीवन में किसी का भी बुरा नहीं किया था। तो इस तरीके से अच्छे जो कर्म करेगा इंसान दोस्तों वो हो सकता है कि पृथ्वी पर मतलब बुरे तरीके से ज़िंदगी जिए या फिर उसके सामने दुख आए, लेकिन उस दुनिया में उसका मतलब सच सब कुछ ठीक ही होगा, बहुत ही अच्छे से वो वहाँ पर जीवन में आगे बढ़ सकेगा दोस्तों। तो दोस्तों हम अपने अगली वीडियो में किसी नए विषय को लेकर मिलेंगे, तब तक आप अपना अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ज़िंदगी की रोशनी ये एक कंसल्टेंसी है जो ऐसे लोगों को मदद करने की कोशिश करती है जिन्होंने किसी अपने को खोया है या फिर जो लोग अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा दुखी है। जो लोग इस संस्था के साथ जुड़ते हैं उन्हें पास्ट लाइफ रिग्रेशन की ऑडियोज़ भेजी जाएगी, जिससे घर बैठे वह पास्ट लाइफ रिग्रेशन का अभ्यास कर सकते हैं और उन्हें पाँच मेडिटेशन ध्यान की भी ऑडियोज़ भेजी जाएगी और इसके साथ साथ उन्हें पीडीएफ किताबें भेजी जाएंगी जो हिंदी और अंग्रेज़ी में है, जो मोबाइल पर या फिर लैपटॉप पर आप उसे पढ़ सकते हैं और दस ऑडियो बुक्स भी आपको भेजी जाएंगी। तो दोस्तों अगर आप इस संस्था के साथ जुड़ना चाहते हैं तो कृपया इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।